चलिए दोस्तों, एक और सवाल है हमारे पास और ये भी फ्लूइड्स का ही है, इसको फटाफट लगाते हैं। तो आप देखिएगा कि यहाँ पर two objects of equal volume है, ठीक है, उनकी डेंसिटी गिवन है, रो वन और रो टू है, ऑलराइट, और दोनों के बीच में एक फ्लैट पोर्शन है दोस्तों, उसका एरिया गिवन है हमें, ठीक है, और ये जो फ्लैट पोर्शन में दोनों ऑब्जेक्ट्स को ग्लू किया हुआ है, ऑलराइट, और ये जो कंपोजिट बॉडी है ये पूरी तरह से लिक्विड के अंदर है, ऑलराइट, तो और जो कॉमन फ्लैट पोर्शन है वो हॉरिजॉन्टल है, ओके। तो ये ध्यान देने वाली चीजें हैं दोस्तों, इसको आप, हालाँकि ये फिगर में तो क्लियरली दिख ही रहा है, लेकिन ये सब चीजें जो है इसमें वर्डिंग्स में भी क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। तो ग्लू जो है विदस्टैंड कर सकता है एक मैक्सिमम फोर्स। होगा क्या दोस्तों कि ये जो ऑब्जेक्ट है ये ग्लू को तोड़ के एक दूसरे से सेपरेट होने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो ग्लू पे एक स्ट्रेचिंग फोर्स लग रहा होगा और वो मैक्सिमम फोर्स एफ तक विदस्टैंड कर सकता है, ऑलराइट। हमें निकालना है minimum depth H in a liquid जो कि इसको एक इक्विलिब्रियम में रखे, इक्विलिब्रियम और इंटैक्ट रखे, ठीक है। ये दो चीजें हैं, ये इक्विलिब्रियम में भी है और ये ऑब्जेक्ट इंटैक्ट भी रहना चाहिए, ठीक है। इक्विलिब्रियम का मतलब है दोस्तों कि एक्सेलरेशन इसका जीरो रहेगा, राइट। तो अगर हम पूरे एक, इसको एक सिंगल ऑब्जेक्ट की तरह देखें तो ऊपर की तरफ जो बुआयंट फोर्स है दोस्तों वो नीचे के ग्रेविटेशनल फोर्स से बैलेंस्ड होना चाहिए, राइट। तो ऊपर की तरफ जो बुआयंट फोर्स है वो density of liquid two times volume, एक का वॉल्यूम we है तो टू we लिया है यहाँ पर इंटू जी, तो इतना वॉल्यूम डिस्प्लेस किया है टू we, right. Similarly यहाँ पर जो है अगर हम इसको माने कि ये you know hollow object नहीं है तो एम जी फोर्स होगा यहाँ पर rho one V G plus rho two V G, तो rho one plus rho two V into G, alright. ये पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट जो है इक्विलिब्रियम में है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं rho L two V G is equal to rho one plus rho two times V G, ठीक है। तो हमारे पास दोस्तों यहाँ पर लिक्विड की डेंसिटी आ जाती है, right, rho one plus rho two by two, okay. इसको हम जो है हाईलाइट करने के लिए स्क्वायर बॉक्स के अंदर डाल देते हैं दोस्तों, ठीक है। तो डेंसिटी ऑफ लिक्विड यहाँ पर गिवन नहीं थी तो वो हमने रो वन और रो टू के टर्म्स में निकाल लिया है क्योंकि ऑब्जेक्ट जो है इक्विलिब्रियम में है, ठीक है। अब हमको ये कंडीशन यूज करनी है कि जो ग्लू है वो मैक्सिमम फोर्स एफ विदस्टैंड कर सकता है। अब ये जो फोर्स एफ है ये इक्वेशन में तब तक नहीं आएगा दोस्तों जब तक ये एक्सटर्नल फोर्स नहीं होगा, क्योंकि अगर आपने दोनों ऑब्जेक्ट एक साथ लिया हुआ है तो ये फोर्स इंटरनल हो गया, इक्वेशन में ये दिखेगा ही नहीं, राइट। तो हम लोगों को ये ऑब्जेक्ट ब्रेक करना पड़ेगा, वो फोर्स इक्वेशन में लाने के लिए। ऑलराइट, तो हम ऊपर वाला ऑब्जेक्ट लेते हैं, ये ऊपर वाला ऑब्जेक्ट हो गया, ये इसका फ्लैट पोर्शन है, राइट। इस पे हमें बुआयंट फोर्स देखना है कितना लग रहा है और mg फोर्स कितना है, ठीक है। अब यहाँ पर एक गौर देने वाली चीज है दोस्तों जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जनरली हम क्या यहाँ पर डायरेक्टली हमारा लिखने का मन करेगा कि density of liquid into V into G, ये बुआयंट फोर्स होगा, लेकिन ये बात सही नहीं है दोस्तों, क्योंकि लिक्विड को इसके फ्लैट पोर्शन का एक्सेस नहीं है, तो ये यहाँ पे लिक्विड फोर्स नहीं लगा पा रहा है। अगर लिक्विड नीचे भी फोर्स लगा लेता तब total force buoyant force rho L V G होता, लेकिन नीचे वो फोर्स नहीं लगा पा रहा है, तो बुआयंट फोर्स में से हम लोगों को उतना फोर्स सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा जो नीचे लिक्विड लगा पाता, ठीक है। तो नीचे जो लिक्विड फोर्स लगा पाता वो प्रेशर ऑफ लिक्विड यहाँ पर कितना है वो इनटू, uh, एरिया, ओके, एरिया हमने यहाँ पर एस लिया हुआ है तो हम इसको एस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो पी एल को पी ही लिखते हैं, अदरवाइज रो एल और पी एल में हम कंफ्यूज हो जाएँगे, ठीक है। तो अब नीचे की तरफ जो ग्रेविटी फोर्स है दोस्तों वो कितनी हुई, रो, अ, वन वी इंटू जी, ठीक है। अब आप देखेंगे यहाँ पर कि ये ऑब्जेक्ट भी इक्विलिब्रियम पे है, ऑलराइट, जिसकी वजह से हम यहाँ पे लिख सकते हैं, अ, rho L V G minus P S minus rho one V G, okay. और एक और चीज यहाँ पर ध्यान देने वाली दोस्तों ये है कि हमने ग्लू फोर्स तो लिया ही नहीं, राइट, तो ग्लू फोर्स भी हमको लेना है, राइट। तो अब देखो ग्लू फोर्स हम लोगों को मिनिमम डेप्थ निकालनी है ताकि जो है ग्लू ना निकले। अब अगर वो, अ, फोर्स, नेट फोर्स इस पे, नेट फोर्स इस पे जो है इस तरह से है ग्लू का कि भाई ये कंप्रेस एक दो, ये दोनों ऑब्जेक्ट एक दूसरे को अगर कंप्रेस कर रहे हैं तब तो ग्लू निकलेगा ही नहीं, राइट। तो इसीलिए जो है ये दोनों एक दूसरे से स्ट्रेच हो रहे होने चाहिए, ऑलराइट। उसकी वजह से जो ग्लू फोर्स होगा वो इस डायरेक्शन में लगेगा, राइट। तो ये ग्लू फोर्स आप जो है एफ ले लीजिए, राइट, जो कि आपका, अ, जो है मैक्सिमम फोर्स है, ऑलराइट, लिमिटिंग कंडीशंस आपका। तो यहाँ पर एक माइनस एफ भी आएगा दोस्तों, this is equal to zero, fine. अब यहाँ पर।
तो यहाँ पर हम लोग दोस्तों अब वैल्यूज डाल देते हैं, ठीक है। डेंसिटी ऑफ लिक्विड हमारा rho one plus rho two by two है, that into V G minus जो प्रेशर है एट अ डेप्थ एच, यहाँ पर हमें गेज प्रेशर लेना है दोस्तों, ठीक है। तो ये हो जाएगा density of, uh, liquid rho one plus rho two by two, one minute I will just write it neatly, it will be rho one plus rho two by two density of liquid G into H, ये हमें S से मल्टीप्लाई कर देना है, minus rho one V G minus F, ये हमें इक्वल टू जीरो कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा rho one, sorry rho two minus rho one V G minus two F divided by rho one plus rho two times G into S. तो ये आपका हाइट एच आएगा जो कि आपका मिनिमम हाइट होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप ये सवाल लगा सकते हैं। ऑलराइट, थैंक यू।